हाँ जी, राम राम, जय माता दी। तो अभी शाम का वक्त है, सवा चार हो चुके हैं, मैं आ गई थी यहाँ पे। बुखार की अपडेट दे दूँ, <laughs> बुखार वैसा ही है। दवाई खाती हूँ तो आराम हो जाता है, पैरासीटामोल की गोली खा रही हूँ मैं। गिलोय का भी बोला था किसी ने तो अगर नहीं हुआ आ, मतलब एंटीबायोटिक लेनी पड़ेगी साथ में, ऐसे नहीं होगा आराम मेरे ख्याल में। आँखों से जैसे आग निकल रही है, ये जगह बिल्कुल गर्म हो रही है। और <clears throat> मैं आ गई हूँ यहाँ पे क्योंकि मुझे आना तो था ही गाय धोने। मैंने कहा चलो बाहर जा जाती हूँ, थोड़ा सा मन और सा हो जाएगा। मैंने घास भी काटना था, पशुओं को अंदर भी करना था क्योंकि हन्नी के पापा घना आगू गए हैं। थोड़ा सा सामान ख़त्म था, प्याज जैसे थोड़ा बहुत ना वो ख़त्म था। मैंने बोला आप लेके आओ। आँखों में ना चिप्पड़ जैसा बन जाता है, ऐसा बुखार बुखार होता है जब। इतना गर्म हो रहा है ना मुँह, क्या बताऊँ आप लोगों को। बाईस तारीख है आज और मौसम भी ऐसा गंदा जैसा है ना। जो जो उधर बैठा हुआ है परे। और ये देखो लहसुन। जो जो परे बैठा हुआ है और वो गाँव है हमारा। बिल्कुल। पता है मेरी बात करने की भी हिम्मत नहीं हो रही है, लेकिन वीडियो तो शूट करना ही पड़ेगा, है ना। ऐसे कैसे चलेगा काम, कुछ ना कुछ तो दिखाना ही पड़ेगा, अपने लिए भी और आप लोगों के लिए भी। गायें अभी परे तो उनको पानी पिलाती हूँ, फिर अंदर कर देती हूँ। तो बस बैठ लिया अब थोड़ी देर, जितनी देर बैठना था। अब ना पशुओं को पानी पिलाती हूँ। <laughs> पता नहीं लग रहा कि क्या बोलूँ क्या ना बोलूँ। मुझे श्याम की राधा बना दे कन्हैया तेरा क्या बिगड़े। मेरा ट्राईपोड ऊपर है, वो लेके आना पड़ेगा। ट्राईपोड गाड़ी हमने यहाँ पे खड़ी की है, सेफ रहती है, पता है अपनी गाड़ी की यहाँ पे है ना। तो फिर यहाँ पे मैं पानी लगी हूँ पिलाने। इनको अंदर करना ना तो पानी पिलाना पड़ता है। देखो घास इनके मुंह के पास ना खाती नहीं है ढंग से। और अब मैं इनको अंदर बांध रही हूँ। जब इन ग्रिल में रंग होगा ना, ग्रिलों में रेलिंग में सारे, तो कितना बढ़िया लगेगा ना, अच्छा लगेगा।
और यहाँ पे मैं उठा रही हूँ गोबर। फिर मैं यहाँ पे सारे सफ़ाई करके ना जो कूड़ा है, घास मैंने उठा दिया, जो सूखा सूखा घास था ना वो उठा दिया है। बाकी जो नीचे बच्चा बिछा भी दिया इनके पास, बाकी और भी जो छोटा छोटा था उसको मैंने इकट्ठा करके उसमें आग लगा दी है। और स्पीड मैंने यहाँ पे फा, फास्ट फॉरवर्ड की है तो देखो कैसे लग रहा है ना, जैसे पता नहीं कितने जल्दी जल्दी काम कर रही हूँ। तो हाँ जी, अभी मैं घास लेके आ गई हूँ, देखो। पता मैंने छः पूड़े काटे, सिर्फ़ छः ही काटे। और देखो जो जो, अब मैं सूख के घास को जा रही हूँ, ये देखो। ये देखो इसके बस रस्सी कोई पकड़ी नहीं हाथ में, इसका ये ड्रामा शुरू नहीं और मुझे बहुत बुखार है। <laughs> कितनी बार बोल चुकी हूँ मैं। बार बार एक शब्द बोले ना तो बंदा आगे से हो जाता है। ये जो जो, देखो, भाई मैंने घास को जाना, मैं तेरे को नहीं बाँध रही हूँ। आजा। जो जो, ये देखो ये देखो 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 देखो, छोड़ छोड़ इसको। <laughs> ये देखो ना, मैंने, मैं अब ना सूखा घास लेके आती हूँ। ये भी सूखा ही था। किसी ने मुझसे पूछा था कि आपके हरा नहीं होता तो हरा बस ऐसे होता, बहुत कम। थोड़ा बहुत ब्यूड़ हो जाते हैं, बाकी नहीं होता। <laughs> अब मैं कुन्नू के पास जा रही हूँ, जो कुन्नू लगाया था मैंने, ये भगवान, जो जो तू कर क्या रहा है? ये देखो, चला जा। बस मेरे पीछे पीछे रहेगा, मेरे को परेशान करता रहेगा, इसका यही काम है और कुछ नहीं है इसका काम। मैं कैमरे से दिखाती हूँ, छोड़ छोड़। जो जो छोड़ दे, मैंने घास लेना बेटा, छोड़ दे इसको। ये पता क्या सोचता है? ये सोचता है भी मेरे को बाँध देगी जो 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 जो। दांत टूट जाने तेरे, दांत दांत टूटने तेरे गंदे।
इसको क्या हो गया भाई? जो जो, पागल हो रख। चल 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 तोड़ देगा पर छोड़ेगा नहीं। इतना शरारती है ना ये। तू तो छोड़ना बेटा, छोड़ छोड़ दे। मेरा बच्चा है, तू छोड़ मम्मा, छोड़। छोड़ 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 छोड़। ये भगवान, ये ज़्यादा प्यार करने का नतीजा है ना। जो जो। इतना ज़ोर है ना इसको। आजा नीचे। तो यहाँ पे कुन्नू तो यहाँ और ये पीछे पीछे ना ऐसे पकड़ के चला हुआ है। छोड़ जो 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 छोड़। चलो, मेरे को उतरने दे। हट हट मेरे को घास निकालने दे। सुबह बारिश है ना, ऐसा बोला है अभी सुबह बारिश है और फिर हमारी गैया भूखी रह जाएगी, छोड़ दे। आज छोड़ दे दुपट्टा नंदलाल सवेरे, फिर आऊँगी ये भगवान। इसी बीच में इसने तोड़ी होगी है वैसे तो पहले टूटी थी। तो यहाँ पे पूले निकालूँगी मैं थोड़े से। तो ये देखो इसमें से मैं पूले निकाल रही हूँ इस तरह से, और यहाँ पे लगा रही हूँ। ये देखो, ज़्यादा नहीं लेके जाऊँगी, थोड़े से लेके जाऊँगी। जब मैं बुखार कर बुखार जब मैं काम करती हूँ ना तो मैं लगन से करती हूँ। और अभी आपको एक बात बताती हूँ बड़े काम की। अच्छा पहले घास लगा लेती हूँ ना, उसके बाद बताऊँगी। जो जो अब कुत्ते भौंक रहे हैं ना इनके पास। जो जो इधर आ, जो जो इधर आ। तो बस इतना सा मैं लेके जा रही हूँ। यानी कि पापा अभी तक नहीं आए, बस भी चली गई। मैंने सोचा कि वो बस में आना है। और अभी मुझे गाय धोनी है, तो उसके बाद जो है फिर ये क्या दिखाऊँ, <laughs> छोटी छोटी हो रही। वो मेरा बच्चा करिया, मेरे बच्चे किधर से आ जा जा आजा। हाँ बुन जाना, ये बुन जाना, चलो अंदर अपने, ये बुन चलो ना पुता। अच्छा चलो आगे चलो। यहाँ पे मैंने झाड़ू लगा दिया, ये जला दिया, और अभी हम चलते हैं अंदर। अरे अरे फंस गया, ये लो जी। तो यहाँ पे लाइट जला देती हूँ। ये नीचे वाला मैंने अभी लाया, ये ताज़ा है और ऊपर ये सूखा है। अब मैं गाय धो लेती हूँ, है ना।
और यहाँ पे अब मैं बाहर निकल गई हूँ। तो उतने को मेरी देवरानी गई थी घास को। यहीं है साथ में उसका घास भी तो आते आते उसने आवाज़ लगाई और फिर आ गई थी। ऊपर फिर हम दोनों ने थोड़ी देर गप्पे मारी, बैठ के मैं गेट खोलने गई हूँ। तो फिर हमने थोड़ी देर बैठ के बातचीत ऐसे करी और फिर मैं भी निकल गई थी घर को। देखो देखो देखो, इसके पास कैसे जाता है, अपनों को पहचानता है ना, बाकी औरों को तो भौंकता है। और बादल जैसा है, बस ऐसे ही थोड़ा थोड़ा सूट कर दिया था। बाकी बाद में बाद में करूँगी आपसे घर जाके। अभी मैं जा रही हूँ घर और छः बज के नौ मिनट हो गए हैं। मैं आपको ना वहाँ पे दिखाती हूँ, बड़ा अच्छा सीन बना हुआ है। वो देखो वो देखो ये धारे जैसी ना बादल की, कितना प्यारा लग रहा है ना। एक मिनट में जूम करके दिखाती हूँ कैमरा, ये देखो। यहाँ से सूर्य भगवान जी अभी अभी अस्त हुए हैं थोड़ी देर में। और जो जो कर रहा है यहाँ पे मेरा बेट, वो रही मेरी बाल्टी, वो देखो। कितना प्यारा लगता है ना ये नेचुरल चीज़ें देखने में, जैसे किसी चित्रकार की कला है ना, ऐसा लगता है। और हवा चली हुई है भाई दूसरी, और आज रात आठ बजे से जो है वो बताया गया है मौसम ख़राब मतलब मौसम तो सुबह से ही ख़राब है, आज बादल देख सकते हैं आप, कई बार मौसम दिखाने का ध्यान नहीं रहता। ये देखो, तो ये हमारा रोड है और हमारा जो जो गाड़ियों के पीछे भागता है, इसको यहाँ से ना जल्दी निकालना पड़ता है रोड से। मैं ताला देती हूँ यहाँ पे और फिर मैं निकलती हूँ घर को। गाना सुनाना था आज, गाना सुनाने की हिम्मत नहीं है, पर घर में जाके देखती हूँ। अभी मैं एंड नहीं कर रही हूँ इस ब्लॉग का, घर में जाके देखती हूँ, है ना, घर में जाके एंड करूँगी। तो चलो, बना ही दिया मैंने जैसे तैसे बुखार में भी ब्लॉग आप लोगों के लिए। तो अभी मैं आ चुकी हूँ घर में, मैं अभी दो मिनट बैठूँगी। मैं बड़ी मुश्किल से पहुँची, मेरा इतनी थकान हो रही थी ना मेरे को। और अभी मैं बैठ गई यहाँ पे और पीछे हमारा गाँव और ये हमारा जोजो। तो चलो थोड़ी बहुत बातें कर लेती हूँ आपसे। पता है आज ना हमारे आ, आज नहीं पिछले कल बीस इक्कीस तारीख को जो है ना वो था, शादी थी निर्मला दीदी के भतीजी की मतलब भाई के लड़के की। हमने इतनी तैयारियाँ करी थी वहाँ को जाने को। सभी तैयार थे, हम भी तैयार थे। वो कहते हैं ना कि जो भविष्य है ना उसका पता नहीं है कि क्या होगा आगे। हम इंसान बहुत कुछ सोच के रखते हैं, चलो सोचना भी चाहिए, सपने भी देखने चाहिए, लेकिन इतनी सी हिम्मत भी रखनी चाहिए कि अगर वो टूट जाए तो फिर कहीं हमें दुख ना हो, है ना? तो आस ना रखो, उम्मीद ना पालो, एक ऐसा कुछ बोलते हैं और ज़रूरी भी है ज़िंदगी जीने के लिए। तो पता है उस लड़के का जो जो उस लड़की को आना था ना ब्याहने लड़का तो उसका दादा ना शादी के ठीक एक दिन पहले एक्सपायर हुए। बुज़ुर्ग थे, काफ़ी बुज़ुर्ग थे और पिछले दो ढाई सालों से बीमार चल रहे थे। लेकिन देखो उसी दिन के लिए भगवान ने उनकी मृत्यु लिखी थी। तो हालाँकि निर्मला दीदी के जो मायके में वहाँ पे सब्जियों की कटाई कद्दू वगैरह काटने लग गए थे। सारी तैयारियाँ फिनिश थी, यानी कि आज आज आना थी बारात, आज ना तो पिछले कल उनकी डेथ हुई। अब वो शादी रोक दी गई है और मैं भी बहुत तैयार थी। क्योंकि मैं पता क्यों तैयार थी, क्योंकि जो दीदी है ना हमारे निर्मला दीदी, वो वीडियो ना मतलब वो बनाने देते हैं, इजाज़त दे देते हैं, वीडियो अच्छे से मतलब बनवाते हैं तो फिर मुझे खुशी थी कि हम वहाँ जाएँगे। दीदी ने मेरे को पहले ही बोल दिया था, तू वहाँ पे जाइयो ना, वहाँ पे चलना तू ना, क्योंकि हमारे को तो कार्ड भी था, निमंत्रण भी था। काफ़ी लोग पूछ रहे थे, आप बीस इक्कीस की शादी को गए नहीं? तो ये रीज़न था तो फिर मैं नहीं जा पाई तो दीदी बोल रही थी, वहाँ पे ना इतना इतना मज़ा करेंगे हम लोग ना, वहाँ बहुत सारा गिद्दा पड़ेगा और तू सब कुछ शूट करना। ऐसा कोई आगे से बोलता ना तो खुशी होती है ना, नीला दीदी के मायके की बात कर रही हूँ मैं। दीदी ने बैग भरा हुआ था, वो भी तैयार थे उसी दिन जाने को। लेकिन वही कहते हैं ना कि आगे का पता नहीं है कि आगे क्या होगा। तो इस वजह से जो है इंसान किस जो बातें होती है वो धरी की धरी रह जाती है। चलो शादी फिर भी हो जाएगी, लेकिन जो गया इंसान वो कभी नहीं आता। और काफ़ी उम्र थी उनकी और भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। और कहीं ना कहीं ये है कि जैसी बीमारी की हालत में वो थे पिछले दो ढाई सालों से, उसे तो अच्छा तो नहीं बोलना चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं उनकी भलाई के लिए भगवान ने उनको अपने पास बुला लिया और ताकि उनको मतलब अच्छा अगला जीवन मिल सके। तो बस यही था जो मुझे आप लोगों को बताना था। कुछ लोग पूछ रहे थे ना कि जिनको मैंने बताया था वीडियो में, जो पूरी देखते हैं ना वो एक एक बात ध्यान से सुनते हैं। तो वही लोग कमेंट कर रहे थे कि आप बीस इक्कीस की शादी को नहीं गए तो ये वजह थी, है ना? तो चलो मैं आपको ना अभी थोड़ा सा नहीं, ये अगली वीडियो में दिखाऊँगी ये वाला व्यू। यहाँ पे मैं वीडियो का एंड कर रही हूँ और आपसे मिलूँगी मैं नेक्स्ट वीडियो में। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और शेयर कर देना अगर आपको अच्छा लगेगा और लाइक भी कर देना। मैं बुखार में वीडियो बना रही हूँ <laughs> तो मैं बुखार में बना रही हूँ तो मेरे को एक लाइक कर देना प्लीज़। और अगर आप मतलब ऐसे भी बहुत से लोग देखते रोज़ है, लेकिन वो आ, क्या बोलते हैं सब्सक्राइब नहीं करते भाई सब्सक्राइब सब सब्सक्राइब कर लो। पहले मेरे से सब्सक्राइब भी नहीं बोला जाता था। मेरे जैसे लोग भी यूट्यूब पे काफ़ी अच्छी वो क्या बोलते हैं उसको, <laughs> इज़्ज़त प्राप्त कर रहे हैं। तो मतलब कोई मायने नहीं रखती आपकी पढ़ाई या कुछ भी, बस इंसान का दिल अच्छा होना चाहिए। अच्छा चलो करते करते एक डेढ़ मिनट बातें करते करते ज़्यादा बढ़ गया। जय माता दी, राम राम। अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। आपके बच्चे कामयाब हों, आप हमेशा स्वस्थ रहें, तंदुरुस्त रहें, आपकी बेटियों को अच्छे रिश्ते मिले, अच्छे घर मिले, यही मैं माता रानी से प्रार्थना करती हूँ। इसी के साथ जय माता दी, राम राम।